स्टूडेंट्स, आज हम हमारी fifth poem A Legend of the Northland पढ़ेंगे। Northland मतलब कि जो नॉर्थ पोल के पास की बहुत ठंडी जगह होती है उसको बोलते हैं Northland. और ये जो पोयम है, यह पोयम एक बैलेड है, मतलब कि बैलेड को हम कह सकते हैं एक स्टोरी जिसमें जो जिसे स्टैंजाज में लिखा गया हो। और दूसरे शब्दों में हम ये भी कह सकते हैं कि जो पोएम के सिक्स, जिस पोएम के सिक्स सिक्सटीन स्टैंजाज होते हैं उसे हम बैलेड कहते हैं। ठीक है, तो मतलब एक पोएम के रूप में एक स्टोरी को जिस कही गई हो वो बैलेड होता है। Away away in the Northland where the hours of the day are few and the nights are so long in winter that they can not sleep them through. अब यहाँ पर क्या बताया जा रहा है, यहाँ जो पोएट हैं वो कह रही हैं कि जो मतलब इस स्टेंजा में जो पोएट कह रही हैं कि जो Northland है उसका, उसके एरिया को वो डिस्क्राइब करते हुए कह रही हैं कि जो वहाँ के दूर Northland में वहाँ का, वहाँ का जो एरिया है वहाँ पर जो दिन है उसका समय जो होता है वो बहुत कम होता है और जो रातें होती हैं विंटर में, ठंड के समय में, वो बहुत बड़ी होती हैं कि that they can not sleep them through, कि वो पूरे समय सो नहीं सकते। मतलब वो जब भी सोकर उठते हैं तब भी उनको रात ही लगती है, इतनी लंबी रातें वहाँ होती है। जैसे कि हम लोग बोलते हैं हमारे यहाँ पर भी कि दिन छोटे रात बड़ी हो गई, ऐसा हम लोग हमारे यहाँ भी ठंड और गर्मी के समय ऐसा होता है कि दिन रात बराबर होते हैं, लेकिन वहाँ पर रात इतनी लंबी होती है कि वो अगर एक बार सोकर उठते हैं तब भी उनको रात ही लगती है। इसलिए उन्होंने बोला है कि they that they can not sleep them through, कि वे सो नहीं सकते, मतलब वो वहाँ पर इस कारण वे लोग ज़्यादा सो नहीं पाते। उसके बाद है where they harness the swift reindeer to the sledges when it snows and the children look like bears cubs in their funny furry clothes. अब वो यहाँ बता रही हैं हार्नेस, हार्नेस मतलब एक वो जो लगाम घोड़े के अपन मुँह में डालते हैं ना, उस टाइप की एक लगाम, वो रेंडियर्स, रेंडियर्स जो बर्फ़ में चल सकते हैं, जैसे हम लोग बोलते हैं कि रेत में ऊँट चल सकते हैं, ऐसे बर्फ़ में रेंडियर्स चल सकते हैं और उसमें उस, उनको वो लगाम बांध देते हैं। To the sledges when it snow, snow में जो स्लेजेस आपने देखा है सांता क्लॉज वगैरह चलते हैं तो उनकी जो गाड़ी रहती है उसको स्लेजेस कहते हैं, उसमें वो रेंडियर को बांध कर बांध देते हैं ताकि कोई भी उसमें सफ़र कर सके। And the children look like bears cubs, cubs means भालू के वो जो बच्चे, तो वो बोल रही हैं कि जो बच्चे हैं वो भालू के बच्चों के जैसे दिखते हैं। In their funny furry clothes, जो फर वाले कपड़े होते हैं ना उसमें वो भालू के बच्चों के जैसे दिखते हैं, उसमें जो क्लोथ्स जो रहते हैं फर वाले उसमें वो भालू के बच्चों के जैसे वो दिखते हैं।
They tell them a curious story. I don't believe it's true, uh, and yet you may learn a lesson if I tell the tale to you. अब यहाँ पर वो बोल रही हैं दे दे मतलब कि जो घर के बड़े बूढ़े बुज़ुर्ग पेरेंट्स वगैरह होते हैं उनके लिए, और देम यहाँ पर यूज़ किया गया है चिल्ड्रंस के लिए। तो वो बोल रही हैं कि जो पेरेंट्स हैं वो बच्चों को एक क्यूरियस स्टोरी सुनाती हैं, सुनाते हैं, और उसके लिए वो बोल रही हैं कि वो इस बात पर विश्वास नहीं करती कि वो सही हैं, लेकिन वो यहाँ पर आपको एक स्टोरी सुनाने वाली हैं जिससे आपको एक कुछ ना कुछ लेसन ही मिलेगा, कुछ मोरल उसका ज़रूर होगा। Once when the good Saint Peter lived in the world below and walked about it preaching just as he did, you know. Uh, या once, once upon a time ऐसे करके स्टोरी चालू होती है, मतलब अब इस पोएम में वो स्टोरी चालू हो गई। एक बार गुड सेंट पीटर जब मतलब दुनिया में ही रहते थे, सेंट पीटर मतलब कि जो जीसस क्राइस्ट के डिसिपल्स होते हैं उनको बोलते हैं, वो जब दुनिया में ही रहते थे और वो सब जगह घूम घूम कर प्रीचिंग्स यानी कि उपदेश देते थे, जैसा कि हम सब जानते हैं। He came to the door of cottage in travelling round the earth where a little woman was making cakes and baking them on the hearth. Hearth मतलब जो फ्लैट चूल्हा टाइप होता है ना, आग के ऊपर एक फ्लैट जगह होती है उसको बोलते हैं। तो वो यहाँ पर बता रहे हैं कि वो पूरी जगह घूमते घूमते अर्थ पर वो एक कॉटेज के सामने आते हैं, एक झोपड़ी के सामने आते हैं, जहाँ पर एक लिटिल वुमेन जो है वो केक बना रही होती है और उसको हर्थ के ऊपर बेक कर रही होती है, फ्लैट सरफेस पे वो बेक कर रही होती है। And being faint and fasting for the day was almost done, he asked her from her store of cakes to give him a single one. From being and being faint and fasting, faint का मतलब वैसे तो बेहोश होना होता है, लेकिन यहाँ पर इसका मतलब है कि बहुत कमज़ोर, टू वीक, वीक महसूस करना। और फास्टिंग मतलब जिसने खाना नहीं खाया हो, खाना नहीं खाने के कारण वो बहुत ही कमज़ोर महसूस कर रहे थे और पूरा दिन निकल चुका था। उन्होंने उस औरत से बोला कि उसके जो केक का जो स्टोर है उसमें से उसको एक सिंगल वन देने के लिए बोला कि वो उसको एक दे दे। She, so she made a very little cake, but as it baking lay, she looked it at it and mm, thought it seemed too large to give away. जब उसने मतलब उसने क्या करा, एक छोटा सा केक बनाया और जब उसने उसको बेक किया तो उसको ऐसा लगा कि ये बहुत बड़ा है, इसको वो दे नहीं सकती। Therefore she kneaded another and still a smaller one, but it looked when she turned it over as large as the first had done. इसलिए उसने उसने डबल से नीडेड मतलब वो अपन आटा गूंथना होता है ना, उस टाइप से उसने वापस से प्रिपेयर किया सारा उसके केक बनाने के लिए और एक और छोटा केक बनाया, लेकिन जब उसने उसको टर्न करके देखा तब उसको ऐसा लगा कि ये जो है पहले वाले जितना ही बड़ा है। Then she took a very tiny scrap of dough and rolled and rolled it flat and baked it thin as a wafer, but she couldn't part with that. फिर उसने क्या करा, जो बिल्कुल छोटा सा डो लिया, डो यानी कि वो केक का जो आटा था वो उसने बिल्कुल छोटा सा लिया, उसको रोल किया, रोल मतलब जैसे रोटी वगैरह बनाते हैं ऐसे उसको एकदम पतला उसने रोल किया, बिल्कुल पापड़ जैसा, और उसके बाद उसने उसको बिल्कुल पापड़ जैसा बेक कर दिया, लेकिन वह उसको भी वह नहीं दे पाई। For she said my cakes that seem too small when I eat of myself and yet too large to give away, so she put them on the shelf. फिर वह बोलती है कि मेरे केक जब मैं खुद खाती हूँ तो मुझे बहुत छोटे दिखते हैं, लेकिन जब उसे किसी और को देना होता है तो वो उसको बहुत बड़े लगते हैं। इसलिए उसने वो जो दोनों छोटे केक बनाए थे और वो जो वेफर जैसा केक बनाया था सबको अपनी शेल्फ में रख लिया। Then good Saint Peter grew angry for he was hungry and faint and surely such a woman was enough to provoke a saint. अब यहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि वो जो गुड सेंट हैं, जो पीटर थे, वो गुस्सा हो गए। क्या हो गए? वो बहुत गुस्सा हो गए और उन्होंने मतलब गुस्से में, क्योंकि वह भूखे थे और बहुत ज़्यादा कमज़ोर महसूस कर रहे थे, और जो निश्चित रूप से ऐसी महिला, मतलब ऐसी औरत, ऐसा वो बोल रहे हैं, and surely such a woman, निश्चित रूप से एक ऐसी औरत was enough to provoke a saint, किसी सेंट को भड़काने के लिए पर्याप्त थी। मतलब जब वो भूखे थे, वो बहुत कमज़ोर महसूस कर रहे थे और ऐसी बात अगर कोई बोल देगा तो स्वाभाविक है कि किसी को भी गुस्सा आ जाएगा। And he said you are too far too selfish to dwell in a human form to have both food and shelter and fire to keep you warm. तब वो बोलते हैं, उन्होंने कहा आप बहुत ज़्यादा स्वार्थी हैं। वो जो सेंट पीटर थे उन्होंने क्या कहा उस औरत से कि आप बहुत ज़्यादा स्वार्थी हैं मानव रूप में निवास करने के लिए, मानव रूप में रहने के लिए। आपके पास, आपको, मतलब आपके पास दोनों चीज़ होगी, खाना भी होगा और रहने के लिए जगह भी होगी और आपको गर्मी भी महसूस होगी। Now you shall build a build as the bird do and shall get you scanty food but boring and boring and boring all the day in the hard dry wood. फिर वो उसको श्राप दे देते हैं कि वह एक पक्षी में बदल जाएगी और वो पूरे समय एक छोटे से मतलब अन्न के दाने के लिए भी वो पूरे दिन घूमेगी और पूरे दिन खोद खोद कर मतलब अपनी चोंच से ऐसे खोद खोद कर खाना ढूंढ कर खाएगी वुड में, मतलब कि जंगल में। वुड यहाँ पर रिफ़र करता है जंगल को। Then up she went through a chimney, she speak Speaking a word, never speaking a word, and out of the top flew a woodpecker for she was change to a bird. उसके बाद उसकी जो जैसे घरों के, घर में, पुराने घरों में से चिमनी रहती थी, उसमें से वो बिना कुछ बोले उसके अंदर से निकलती है एक वुडपेकर, एक बर्ड बनकर। कौन निकलती है? वो जो लालची स्वार्थी औरत रहती है ना, वो। She had a scarlet cap on her head and that was left the same, but all the rest of her clothes were burned black as a coal in the flame. और यहाँ पर स्कारलेट मतलब कि एक उसके सर पे एक कैप थी, स्कारलेट मतलब कि जो लाल और पीले थोड़े से कलर को मिक्स करके जो कलर होता है ना, उसको यहाँ पर बताया गया है। उस कलर की उसके सिर पर कैप थी, वो बिल्कुल वैसी ही रह गई और उसका जो बाकी के कपड़े थे वो जल गए, जैसे कि काले हो गए, जैसे कि एक कोयला जल जाता है ना, बिल्कुल उस प्रकार से वो काले हो गए। And every country school boy has seen her in the wood where she lives in the trees till this very day, boring and boring for food. अब यहाँ पर क्या बताया है, कंट्री मतलब सब जगह के जो स्कूल बॉयज़ हैं वो सब बोलते हैं कि हाँ उन्होंने जंगल में ऐसी एक चिड़िया को देखा है, वुडपेकर को देखा है, जो पूरे समय पेड़ों में अपनी चोंच से मारती रहती है खाना ढूँढने के लिए। मतलब अगर हम ज़्यादा लालच करते हैं तो हमारे साथ हमेशा बुरा होता है, ऐसा पोएट ने हमको बताया है। फोबी कैरी इसकी पोएट है, उन्होंने ये बताया है कि हमें कभी भी किसी चीज़ के लिए लालच नहीं करना चाहिए। इस पोएम का जो मोरल है, जो स्टोरी टाइप पोएम है, इसका मोरल यही है। सो I think student आपको समझ में आ गई होगी। Thank you.